क्या करिन कुंद्रा नजर आएंगे खत्रों के खिलाड़ी सीजन 13 में? क्या अपने ही दोस्त के बनेंगे दुश्मन? क्या है पुरी खबर? चलिए जान दे हैं डिक्टेल में? हलो दोस्तों, मैं हूँ कोमल और आप अपना चैनल देख रहे हैं, फीफा फोल्स वैल, जैसा कि इन दिनों खत्रों के खिलाड़ी सीजन 13 की शुरुवात होने वाली है और कई सारे सेलिबरिटी के शो से नाम जोड़ चुके हैं, मेकर्स हैं, जो लगतार बड़े-बड़े सेलिबरिटी को अप्रोच करने में लगे हैं, जिससे की शो सुपर डूपर हिट साबित हो वैल, अब ऐसे में आप सभी को पता है कि शो के लिए अंजली, मुनावर, शिप ठाकरे, अर्चना, सौंदारिया, यह सब सलेक्ट किया जा चुके हैं और कहीं न कहीं यह confirm contestant भी है वैल, इसी के साथ आपको बता दे कि शो के लिए उमर रियास को भी अप्रोच किया गया है इसी के साथ आपको बताए, अब करन कुंदरा का नाम भी शो से जोड़ चुका है खत्रों के खिलाड़ी सीजन 13 में करन कुंदरा भी नजर आ सकते हैं मेकर्स ने उनसे बातचीत की है और अगर चीज ठीक हुई तो रिपोर्ट की माने तो खत्रों के खिलाड़ी सीजन 13 का हिस्सा बंदे हुए नजर आएंगे अब यहाँ पर करन कुंदरा और उमर रियास दोनों को ही यहाँ पर शो के लिए अप्रोच किया गया है अगर दोनों ही नजर आते हैं तो दोनों ही दोस्त थे बिग बॉस के घर में और यहाँ एक दूसरे को कॉमपटिशन देते हुए नजर आएंगे तो यह काफी ज्यादा इंट्रस्टिंग रियालिटी शो होते हुए नजर आएगा क्योंकि कई सारे सेलिबर्टी हैं इस शो में जो की बिग बॉस के घर में दुश्मन थे लेकिन आप बाहर आकर दोस्त बन चुके हैं बिग बॉस के घर में दोस्त थे लेकिन बाहर आकर दुश्मन बन चुके हैं तो यही सारे सेलिबर्टी हैं जो खत्रो के खिलाड़ी सीजन 13 का हिस्सा होने वाले हैं तो इसलिए खत्रो के खिलाड़ी सीजन 13 काफी ज़्यादा धमाकेदार और पावरफुल होने वाला है। फलहाल अगर रिपोर्ट्स की माले तो खत्रो के खिलाड़ी सीजन 13 की शूटिंग जो फलहाल आप करन कुंद्रा को खत्रो के खिलाड़ी सीजन 13 में देखने क्लिए कितने एक्साइटट है आप हमारे कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। खेट टेवी की दुनिया की खबरों को जानने के लिए खद्रों का खिलाड़ी सीजन 13 से रेलेटेट अपडेट्स को जानने के लिए चानल से जुड़े रहें चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले